नालियों के के ऊपर जो ढक्कन जो होता है वो ढक्कन नहीं है। मान के चलिए बच्चे जाते हैं उसमें गिर जाए, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि बच्चे उसमें गिरे हुए हैं, ऐसी स्थिति है। इस इंटरव्यू के दौरान उन्हें बस ये कि विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि मैं जिस तरह आपके बीच अभी आ रही हूँ वोट मांगने के लिए, उसी तरह मैं आगे भी आऊँगी। अगर मैं जीत गई तो मैं आपके बीच उसके बाद भी रहूँगी, आपसे पूछूँगी और जो जितना हो सके मुझसे सरकारी योजना द्वारा मैं उस सारा लाभ उनके बीच रखना चाहूँगी और उन्हें दिलाना चाहूँगी। नाली भी ख़राब है, नाली का किसी पर ढक्कन नहीं है, उसका पानी बाहर आ रहा है, रास्ते ख़राब है, पूरे गीले हैं, पिछिल है। अभी भी किसी को विश्वास ही नहीं हो रहा है जो चुनाव होने वाला है, चाहे होगा, उनको विश्वास दिलाना पड़ता है।
बिहार में जारी नगर निकाय चुनाव को लेकर के रास्ता साफ होने के बाद जो भी प्रत्याशी नामांकन किए हैं वो नामांकन किए हुए प्रत्याशी अब पुनः जनता के बीच जाने लगे हैं और जो चुनावी वादे हैं वो चुनावी वादों को लेकर भी हर मतदाताओं के नब्ज टटोल रहे हैं। प्रचार प्रसार शुरू हो गया है और अब हम अभी benipatti नगर पंचायत के वार्ड पार्षद प्रत्याशी अंजलि देवी के पास हैं, जिन्हें चुनाव चिन्ह भी आवंटित हो चुका है। इससे पहले ही जब चुनाव स्थगित हुआ था उससे पहले, लेकिन इस बीच में जो काफ़ी एक लंबी कड़ी थी हाईकोर्ट पटना के द्वारा स्थगित चुनाव किए जाने के बाद, और पुनः अंजलि मतदाताओं से कैंपेन कर रही है, मतदाताओं के बीच जा रही है। इन सब के बीच में मतदाताओं में क्या इनके प्रति एक आशा जगी है वो जानते हैं। बीएनएन पर आपका स्वागत है।
धन्यवाद सर।
चुनाव जब स्थगित हुआ था और अब पुनः आप मतदाताओं के बीच जा रही हैं, जनता में चुनाव को लेकर के अब क्या लग रहा है, उत्साह है या वह अब जो है कुछ न कुछ उत्साह में कमी है?
जी, उत्साह तो वैसे ही है, उसमें कोई कमी नहीं है। अ, मैंने देखा अब जो ये दो दिन से जा रही हूँ वहाँ फिर चुनाव क्षेत्र में, तो वहाँ पर मैंने देखा है जो पहले वाला उत्साह था ना वैसा ही है, उसमें कोई कमी नहीं है। और लोग जानकर खुश भी हो रहे हैं जो चुनाव होने वाला है, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं दिख रहा है।
चुनाव स्थगित होने के बाद जो प्रत्याशी थे उस काफ़ी पसोपेश में थे, चुनाव होगा नहीं होगा, चुनाव चिन्ह को लेकर के भी काफ़ी संशय बना हुआ था कि चुनाव चिन्ह जो अब तक आवंटित हो चुका है उसको लेकर के, तो क्या इन बीच में आपने कभी ऐसा सोचा कि अब परेशानी काफ़ी होने वाली है, कैंडिडेट को लेकर के काफ़ी तैयारी चल रही थी, उस तैयारी में ब्रेक लगा, तो दोबारा आपको पुनः बीच में जाना मतदाताओं के कितना सहज लग रहा है या कहीं ना कहीं मुश्किल हो रही है?
जाने में तो कोई मुश्किल नहीं हो रही है। जहाँ ये आप बात जो बोले हैं चुनाव होगा कि नहीं, जो मतदाताओं के बीच में जो मन में चल रहा था तो वो सही बात है, वो सभी के मन में चल रहा था। सभी यही सोच रहे थे जी चुनाव होगा कि नहीं होगा, क्या होगा क्या नहीं होगा। सभी भी अभी भी वही चल रहा है, अभी भी किसी को विश्वास ही नहीं हो रहा है जो चुनाव होने वाला है, चाहे होगा, उनको विश्वास दिलाना पड़ता है। यही दिक्कत है कि उनको अच्छे से बताना पड़ता है कि नहीं होगा ही चुनाव, इसमें कहीं कोई रुकावट नहीं आएगी। और अब तो आगे सरकार की मर्जी, सरकार तो कभी भी कुछ भी कर देते हैं। और आगे मैं क्या कह सकती हूँ, क्योंकि सरकार जो है कुछ भी बता देते हैं जनता को, जनता शौक में रह जाते हैं।
चुनाव के बीच में अब आप कैंपेन में जा रही हैं, अभी भी आप चूंकि 18 तारीख को मतदान होना है, 20 तारीख को मतगणना होगी, यह लगभग क्लियर हो चुका है कि बिहार में नगर निकाय का चुनाव होना ही है। अब चुनाव में जब मतदाताओं के बीच में आप जब जा रही हैं तो क्या जनताओं को भरोसा दिला रही हैं, किन वादों को लेकर के आप जमीन पर जा रही हैं?
मैं जन जनताओं को भरोसा दिलाने में तो कामयाब रहती हूँ, जो आप मुझ पर भरोसा कीजिए, चुनाव होगा ही, और आप हमें वोट भी दीजिए कलम दवात छाप पर, ताकि उन्हें मैं ये बताती हूँ कि मैं अपने वार्ड से खड़ी हूँ, कलम दवात छाप है मेरा, और आप मुझे वोट दी दीजिए, हमें भी मौका दीजिए, जो अपने वार्ड के लिए, अपने वार्ड के सभी मेंबर के लिए काम करूँ, अपने समाज के लिए अच्छा काम करूँ। और मेरा तो यही सपना है कि मैं अपने समाज के लिए अच्छा कुछ भी करूँ तो मेरा नाम हो, बस।
अगर अंजलि को जीत मिल जाती है तो इस जो वार्ड का जो परिसीमन है, इस परिसीमन में अगर बात की जाए कचरा का, तो कचरा का अंबार लगा हुआ है, गरीबी, गरीब लोगों को आवास की सुविधा नहीं है, बिजली की सुविधा हालांकि है, लेकिन किसानों को जो आपके परिसीमन में आता है वहाँ कुछ खेती भी होती है, पटवन की समस्या है। इन समस्याओं को अंजलि किस तरह देख रही है?
मैं वहाँ जाती हूँ चुनाव क्षेत्र में वोट मांगने के लिए, तो मैं ऐसी समस्याएं बहुत जगह देखी हूँ जो बहुत तरह की ऐसी हैं। ऐसे ही बहुत तरह की नहीं, हर चीज़ की जो एक वार्ड में होना चाहिए सारी सुविधाएं, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने ये देखा है कि ऐसा कोई भी सुविधा नहीं है उपलब्ध। गलियों सड़कों ख़राब हैं, सारी सड़कें, ऐसा मैं नहीं कहती हूँ कि सारे सड़कें ख़राब हैं, तो थोड़ा मोड़ा कहीं कहीं सही भी है। और ज़्यादा होने से तो ज़्यादा मतलब ज़्यादा जगह ना गलियों ना ख़राब ही है। नालियों, नाली भी ख़राब है, नाली का किसी पर ढक्कन नहीं है, उसका पानी बाहर आ रहा है, रास्ते ख़राब है, पूरे गीले हैं, पिछिल है, थाल सब है। तो मैं सबसे पहले साफ़ सफाई पर ध्यान देना चाहूँगी अपने वार्ड में, जो सड़कों और गलियों जो है उनकी नियमित रूप से सफाई हो और उनका देख रेख हो। जो नालियाँ सब है उस नालियाँ को अच्छा से मैं बनवाना चाहूँगी। जो उसकी सफाई जो होगी उसकी सफाई करवा के और उसको उस पर जो ढक्कन वगैरह होता है उस पर लगवाना चाहूँगी। कि मैंने सर वहाँ पर देखा है इतना बुरा स्थिति है, किसी भी नालियों के के ऊपर जो ढक्कन जो होता है वो ढक्कन नहीं है। मान के चलिए बच्चे जाते हैं उसमें गिर जाए, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि बच्चे उसमें गिरे हुए हैं, ऐसी स्थिति है। मैं अपने वार्ड में गई हूँ तो देखी हूँ इस चीज़ को। तो मैं अपने अगर मैं जीत गई, अभी तो कह नहीं सकती जीतूँगी कि नहीं क्योंकि चुनाव में बहुत सारे लोग खड़े हैं, तो मैं अगर जीत गई तो मैं इस सबको अपने ध्यान में रखी हुई हूँ कि मैं सबसे पहले यही काम करूँगी। दूसरी बात, आरक्षण जो होता है, जो सरकारी योजनाएँ होती हैं, जैसे कि विकलांगों की सुविधाएँ होती है, विकलांगों की जो उनका जो हक है सरकार की तरफ से जो सुविधा मिलती है वो मैं उन्हें दिलाना चाहूँगी, विधवाओं के लिए, वृद्ध के लिए और जन वितरण प्रणाली उस पर भी ध्यान देना चाहूँगी क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं समाज में जिन्हें जन वितरण प्रणाली का पूरा जो योगदान मिलना चाहिए उन्हें, वो उन्हें मिल नहीं पाता है। इन सब के लिए जनता को शिकायत है और जाती हूँ तो मुझे भी बोलते हैं इस बात को जो आ, मुझे ये नहीं मिलता है, वो नहीं मिलता है, आप लोग को वोट दे देते हैं तो उसके बाद खोजने ही नहीं आते हैं। तो मैं इस इंटरव्यू के दौरान उन्हें बस ये कि विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि मैं जिस तरह आपके बीच अभी आ रही हूँ वोट मांगने के लिए, उसी तरह मैं आगे भी आऊँगी। अगर मैं जीत गई तो मैं आपके बीच उसके बाद भी रहूँगी, आपसे पूछूँगी और जो जितना हो सके मुझसे सरकारी योजना द्वारा मैं उस सारा लाभ उनके बीच रखना चाहूँगी और उन्हें दिलाना चाहूँगी। मैं इस समस्या पर फोकस देना चाहूँगी क्योंकि मैंने अपने वार्ड में देखा है, सड़क जो है वहाँ पर जो बारिश जो होती है तो बारिश की वजह से ना सारे रास्ते में पानी जमा हो जाती है, जिस वजह से ग्राहकों को आने जाने में, दुकानदारों को आने जाने में बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। बच्चों को स्कूल जाने में भी दिक्कत होती है और उस वजह से ऐसा भी होता है कि वो जा भी नहीं पाते हैं, इतनी दिक्कत हो जाती है। तो मैं सबसे पहले इस सड़क पर ना नाली बनाने का मांग करूँगी, जो इस सड़क पर नाली बनाऊँगी, सड़क पर नाली बनवाऊँगी और यहाँ पर जो राशन कार्ड जो होता है जन वितरण प्रणाली में राशन कार्ड बहुत सारे लोग को वो उपलब्ध नहीं है, नहीं मिला है, उनका नाम नहीं है उसमें। तो मैं एक जीतने के बाद कार्यालय बनवाऊँगी और उस कार्यालय में चाहूँगी कि वो जिन्हें जिन्हें वो उपलब्ध नहीं है, वो राशन कार्ड नहीं मिला है तो वो आकर अपना आवेदन दें ताकि मैं उनके लिए वो काज काम करूँ, जो अपना उस राशन कार्ड के बारे में अप्लाई करें और उन्हें वो उपलब्ध हो। महिलाओं को हो गया वृद्ध वृद्धा पेंशन, जो महिलाएँ जा नहीं पाती हैं, घर पर रहती हैं, तो उनके लिए भी वो कार्यालय रहेगा। विकलांगों के लिए भी जो कहीं जा नहीं पाते वो अपना आवेदन यहाँ पर जमा करवा सकते उस कार्यालय में, ताकि मैं उनके काम को आगे बढ़ा सकूँ उस कार्यालय द्वारा।
राजनीति आप कर रही हैं, लेकिन आपके जो पति हैं लक्ष्मण जी, उनका एक सामाजिक में काफ़ी योगदान रहा है और कहा जाता है कि महिलाएं जो भी प्रतिनिधि होती हैं वो कहीं ना कहीं पति के ही बनाए गए रास्तों पर चलती है। क्या लगता है लक्ष्मण के सामाजिक कार्यों को आप कितना भुना पाएंगे चुनाव में?
मैं ये चुनाव के जो चुनाव हो रहा है तो इसमें तो मैं प्रत्याशी हूँ, तो वो चुनाव तो मैं ही लड़ रही हूँ। और रही उनकी बात, तो मुझे उन पर बहुत गर्व है कि वो ऐसे हैं, क्योंकि उन्हें मैंने आज तक जब से मैं उनसे <laughs> जुड़ी हूँ तब से मैंने उन्हें देखा है कि हमेशा समाज में, समाज के बीच रहते हैं, उनके बीच रह के उनकी सहायता करते हैं और उन्हें समाज भी बहुत चाहते हैं। कभी भी किसी प्रकार की भी कोई दिक्कत हो तो उनसे ज़रूर शेयर किया जाता है और उनकी सहायता भी लेते हैं और वो सहायता भी करते हैं। इस वजह से उन्हें बहुत सभी पसंद भी करते हैं। और मैं भी जाती हूँ वोट मांगने, तो इस चीज़ सारी चीज़ों की असर मैं देखती हूँ अपने वार्ड में, अपने समाज में, जो हाँ इस सभी चीज़ की वजह से मुझे उन पर बहुत गर्व है कि मेरे पति ऐसे हैं, इन्हें इतने लोग चाहते भी हैं।
वार्ड के मतदाताओं से क्या अपील करना चाहेंगे?
अपनी जनता से, अपने वार्ड के मेंबर से यही अपील करना चाहती हूँ कि आप मुझे वोट दीजिए ताकि मैं अपने वार्ड के लिए काम करूँ। मेरा चुनाव चिन्ह है कलम दवात छाप, ताकि आप वोट दीजिए ताकि मैं अपने वार्ड के लिए काम करूँ और विकास की ओर कदम बढ़ाऊँ।
तो ये थे वार्ड पार्षद के प्रत्याशी अंजलि देवी, जिन्होंने आपने सुना कि इनका कहना है कि जो भी वार्ड में जो विकास होना था अब तक वो नहीं हो पाया, लेकिन अब यह नगर पंचायत में आ चुका है वह वार्ड, और इस के तहत इनके वार्ड में जो भी समस्याएं हैं उस समस्याओं को उन्होंने बताया कि गारंटी है कि जीत के बाद वो इसे तस्वीर बदल देंगे और यहाँ के मतदाताओं की तकदीर बदल देंगे। Kanhaiya Mishra, BNN news, Benipatti.